हेलो दोस्तों दिस इस अविशेग आज हम इस वीडियो में for loop सेखेंगे कि for loop क्या होता जावा में उससे पहले हमें यह सुवज़ना पड़ेगा कि loop क्या होता तो जितने लोग loop जानते होंगे उनके तो सही है जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए मैं इसमें लूप का concept भी समझाऊँगा अब फिर बात में for loop का concept भी समझाऊँगा तो इस वीडियो में बने रहें अब वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलना तो चलिए शुरू करते हैं यहां पर मैंने एक फाइल बना लिए loop.java नाम की इसमें हम सिंपल पहले एक main method बनाए एक class बनाए एक main method यहां पर मैंने class बनाए looping नाम की और एक main method बना दिया अब मैं loop का concept सुमने के लिए इतना समझो कि अगर मालो कि मुझे कुछ print करवाना है तो कैसे print करवाएंगे system.out.printalent के ही इस्तिमाल से है ना simple जैसे मुझे one print करवाना है तो मैं कैसे print करवाऊंगा पहले मैं लिखुँगा system.out.printalent और मैंने यहापर one लिख दिया अगर मैं इसको अभी run कराऊंगा save करके तो मेरा one print हो जाएगा यह देखो मेरा one print हो गया अब मैं आपसे कहूँ कि यह one मुझे 10 बार print करके दिखाना है तो आप कैसे print करवाऊंगे इसे बार बार system.out.printalent आप 10 बार लिखोगे तो यह जो दस बार लिखने के से अचा है कुछ ऐसी ट्रिक लगाएं ताकि यह 10 बार अपने आप प्रिंट हो जाएं बावर हमें 10 बार यह लिखना ना पड़े system.out.printalent system.out.printalent तो उसके लिए हम लूप का यूज करते हैं तो लूपिंग में ही एक concept होता है for loop तो इसमें हम for loop यूज करके one को दस बार प्रिंट करवाना सिखेंगे ठीक है तो जैसे हमने यहां पर system.out.printalent 1 लिखा हुआ है हम इसी के उपर यहां पर main method में for loop लगाएंगे for loop में हम कैसे लिखते हैं for लिखा फिर bracket के अंदर सबसे पहले हमारी condition होती है कि जो loop है वो start कहा से होगा तो हम 0 से start कर रहे है तो i एक variable declare कर दिया int i equals to 0 फिर semicolon देंगे अब दूसरी condition हाती है कि कहां तक loop चलना है तो हमें इसे 10 बार प्रिंट करवाना है तो हमें 10 बार loop चलना पड़ाएंगा तो इसको हम 10 लिखेंगे last में तो i is smaller than or equals to 10 अब यहां पर हमें 30 condition देनी पड़ती है कि हमें increment में loop चलना है decrement में तो हमें 0 1 2 3 4 5 6 यह हमारा increment कर रहाना है तो हमें increment में loop चलना है तो उसके लिए हम लिखते हैं i plus plus इसका मतलब होता है increment तो यह हमारा loop लग गया अब इसमें आगे हम एक और bracket देंगे और इस bracket के अंदर ही हम यह print allen का method डालेंगे print method डालेंगे बस इतना की काम है इसको save करा हमने इसको पहले फिर से समझते हैं यह हमारी class हो गई हमारी main method हो गया main method में हमने लगा for loop for loop का syntax क्या होता है सबसे पहले हम लिखते हैं कि loop कहां से start होगा तो हमने 0 से start करवाया फिर second semicolon लगके second इसमें वो second में हमें लिखना पड़ता है कि loop कहां तक चलेगा तो हमें 10 तक चलाना है 10 से 10 के परावर चलाना तो एक question लिख दियागा तीसरा होता है कि हमें increment में चाहिए या decrement में तो हमने यहां पर increment में दिया है तो अभी हम इसको run कराएंगे save मैंने कर दिया run कराएंगे तो यह देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा यह ग्यारा बार प्रिंट होगे क्योंकि मैंने loop 0 से चलाया अगर आपको 10 बार यह प्रिंट करवाना तो आप यहां पर one लिख देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इसलिए हम लूप का यूज़ करते हैं ताकि अब मैंने था आपको 10 बार प्रिंट करने के लिखा आता आपको यह होता कि आपको सो बार प्रिंट करना तो आपको सो बार प्रिंट एलन लिखना पड़ता तो इसलिए यह लूप का कॉंसेप्ट आया है ताकि यह वाला जो एड है कि वो ना हो आप सिंपली एक लूप लगा के इसको जितना चाहिए उती बार प्रिंट करवा सकते हैं अगर मैं यह आपर सो लिख दूंगा तो यह सो बार प्रिंट होगा तो यह सो बार प्रिंट हो होती है ताकि जो काम हमें बावर करना है उसके लिए हम simple loop लगा दें और वह काम अपने अप ही हो जाया है तो आज की वीडियो में बस इतना ही तर